मैं आप लोग को इस वीडियो में बताऊंगा कि आप लोग अपस्टॉक में आप लोग अपना एक न्यू अकाउंट कैसे ओपन कर सकते हैं। और मैं आप लोग को इस वीडियो में अपस्टॉक में आप लोग को मैं यहाँ पे अकाउंट बनाकर दिखाऊंगा और मैं आप लोग को यहाँ पर अकाउंट बनाने का पूरा प्रोसेस में आपको यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ। एकदम मैं आप लोग को यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप आप लोग को मैं यहाँ पे प्रोसेस बताऊंगा अपस्टॉक में। तो अगर आप लोग को भी अकाउंट आप लोग को यहाँ पे ओपन करना है तो आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट देखें, क्योंकि आप लोग को यहाँ पे कंप्लीट जानकारी मिलेगा। तो आप लोग को मेरे वीडियो के नीचे में अपस्टॉक का लिंक मिलेगा, तो आप लोग जैसे उस लिंक पर टैप करेंगे आप लोग आ जाएंगे कुछ इस प्रकार के इंटरफेस पे। सिंपल आप लोग को यहाँ पे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करके जब आप लोग यहाँ पे पहली बार ओपन करेंगे तो आप लोग के सामने अपस्टॉक का कुछ इस प्रकार से इंटरफेस यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो सिंपल आप लोग को यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा create a new account. Simple आप लोग को इस पर टैप करेंगे तो आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। तो सिंपल आप लोग को यहाँ पर अपस्टॉक में अकाउंट ओपन करने के लिए यहाँ पे आप लोग को अपना मोबाइल नंबर डालना है। जैसा कि मैंने यहाँ पे मोबाइल नंबर को डाला, सिंपल आप लोग को यहाँ पे sign up with mobile number पे टैप करेंगे, आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। सिंपल आप लोग के नंबर पे ओ टी पी आएगा, आप लोग यहाँ पे ओ टी पी को डालेंगे और यहाँ पे आप लोग कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे। ओ टी पी को डाला और मैंने यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप किया तो आप लोग के यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। सिंपल आप लोग को यहाँ पे सिक्स पिन का आप लोग को यहाँ पे आपको यहाँ पे पिन करना होगा, पिन डालना होगा। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना सिक्स नंबर का यहाँ पे मैं पिन को डाल देता हूँ। सिंपली आप लोग यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। अब आप लोग को यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डालना होगा, तो आप लोग को यहाँ पे अपना ईमेल आईडी को डाल देते हैं। जैसे कि मैंने अपना यहाँ पे ईमेल आईडी को डाल दिया, सिंपल आप लोग यहाँ पे अपडेट वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे। अब आप लोग के यहाँ पे ईमेल आईडी पे एक ओ टी पी आएगा, सिंपल आप लोग यहाँ पे गेट ओ टी पी पे टैप करेंगे और आप लोग यहाँ पे नीचे में अपना मतलब ओ टी पी को डालना है और आप लोग यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप करना है। को डाला और मैंने यहाँ पे कंटिन्यू किया तो आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब आप लोग को यहाँ पे पैन कार्ड और आप लोग को यहाँ पे आधार कार्ड को आप लोग को यहाँ पे अपलोड करना होगा और आप लोग को यहाँ पे पैन कार्ड और आधार कार्ड को आप लोग को यहाँ पर डालना होगा। तो सिंपली आप लोग यहाँ पे आधार कार्ड और पैन कार्ड को अपने पास रख लेंगे और आप लोग यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे। जैसे मैं यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप करता हूँ, सिंपल आप लोग यहाँ पे अपना पैन नंबर डालना है और आप लोग को यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालना है। तो चलिए मैं यहाँ पे इन दोनों को फिल कर लेता हूँ। सिंपल आप लोग को यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे। आप लोग के सामने यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। सिंपल आप लोग को यहाँ पे अपना मेल, अपना यहाँ पे मेल फीमेल, आप लोग यहाँ पे सिंगल हैं या आप लोग यहाँ पे मैरिड हो, आप लोग यहाँ पे चूज कर लेंगे। आप लोग को यहाँ पे एनुअल इनकम कितना है, आप लोग यहाँ पे जितना भी होगा वो आप लोग डाल देंगे। आप लोग यहाँ पे बिफोर से एक लाख या एक लाख से पाँच लाख, फिर आप लोग यहाँ पे पाँच लाख से दस लाख, फिर आप लोग अपना यहाँ पे एक्सपीरियंस शेयर करेंगे कि आप लोग यहाँ पे कितना एक्सपीरियंस है। अगर आप लोग यहाँ पे मतलब जीरो एक्सपीरियंस है एक्सपीरियंस है और आप लोग यहाँ पे न्यू अकाउंट ओपन कर रहे हैं तो आप लोग यहाँ पे लेस देन वन ईयर्स पे टैप करेंगे। फिर आप लोग को यहाँ पे अपना पैन कार्ड में जो आपका फादर नेम है आप लोग यहाँ पे अपना फादर नेम को डालेंगे। फिर आप लोग यहाँ पे ऑप्शनल को चूज करेंगे। फिर आप लोग यहाँ पे आपको पॉलिसिटी इसमें आप लोग नो करेंगे और यहाँ पे आप लोग इसके नीचे आप लोग यहाँ पे एस करेंगे। तो इन सभी को फिल करने के बाद आप लोग यहाँ पे सिंपली कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे। जैसा कि मैंने यहाँ पे सारा चीज़ को मैंने यहाँ पे मैंने फिल कर दिया है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पे नीचे में I accept करेंगे और आप लोग यहाँ पे सिंपली कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे। जैसे ही आप लोग यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे तो आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। और मैं आप लोग को बता दूं कि यहाँ पे लिखा रहा है congratulation Naveen Kumar has been stock for zero. तो मैं आप लोग को बता दूं कि यहाँ पे मुझे यहाँ पे अकाउंट जो ओपनिंग का चार्ज नहीं लग रहा है, मुझे यहाँ पे बिल्कुल फ्री में अकाउंट ओपनिंग हो रहा है। तो मैं आप लोग को बता दूं इसमें क्या होता है कि कभी कभी आप लोग को यहाँ पे दो सौ रुपये ढाई सौ रुपये का आप लोग को यहाँ पे अकाउंट ओपन करने का आपको चार्ज देना पड़ता है। तो अभी फ़िलहाल यहाँ पे अकाउंट ओपनिंग का चार्ज यहाँ पे बिल्कुल जीरो है। अभी यहाँ पे एक रुपये भी यहाँ पे अकाउंट मतलब अकाउंट ओपनिंग का चार्ज नहीं लग रहा है। तो आप लोग यहाँ पे जब भी अकाउंट बनाएंगे तो आप लोग यहाँ पे हो सके फ्री भी मिल सकता है, नहीं तो आप लोग को यहाँ पे कुछ चार्ज देना पड़ सकता है। वो आपका यहाँ सिचुएशन पे डिपेंड करता है कि आप लोग किस टाइम पे आप लोग यहाँ पे अकाउंट को ओपन कर रहे हैं। और उसके बाद सिंपली आप लोग यहाँ पे I want a stock for आप लोग जीरो के ऑप्शन पे टैप करेंगे। उसके बाद मेरा यहाँ पे कुछ लोडिंग ले रहा है। अब आप लोग यहाँ पे अपना डिजिटल सिग्नेचर करना होगा और उसके बाद सिंपली आप लोग यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे। जैसा कि मैंने यहाँ पे अपना सिग्नेचर यहाँ पे मैंने यहाँ पे कर दिया। सिंपल आप लोग यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे और यहाँ पे फिर से आप लोग का यहाँ पे कुछ इस प्रकार का लोडिंग लेगा और लोडिंग लेने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेगा। डिजी लॉकर से आप लोग को यहाँ पे वेरीफाई करना होगा। तो आप लोग को यहाँ पे सिंपली कंटिन्यू now के कनेक्ट now के ऑप्शन पे टैप करेंगे। फिर आप लोग यहाँ पे प्रोसेस करेंगे और उसके बाद यहाँ पे आप लोग को डिजी लॉकर से आप लोग को अपना यहाँ पे आधार कार्ड को वेरीफाई करना होगा। अब आप लोग को यहाँ पे अपना आधार नंबर डालना होगा। उसके बाद आप लोग यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे। जैसा कि मैंने यहाँ पे अपना आधार कार्ड को डाल दिया है, मतलब आधार नंबर को। फिर आप लोग यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे। उसके बाद आप लोग के यहाँ पे जो भी आपका यहाँ पे आधार नंबर में आप लोग का यहाँ पे मोबाइल नंबर लिंक होगा उस नंबर पे आप लोग का ओ टी पी आएगा। सिंपली आप लोग यहाँ पे ओ वाला ओ टी पी को आप लोग यहाँ पे डाल देंगे। मैंने यहाँ पे अपना ओ टी पी को फिल कर दिया। सिंपली आप लोग यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे। अब आप लोग को यहाँ पे सिंपली अलाउ वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे।
यहाँ पे डिजी लॉकर से वेरीफाई हो चुका है। अब आप लोग को यहाँ पे अपना एक सेल्फी आप लोग को यहाँ पे अपलोड करना होगा। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना एक सेल्फी को अपलोड कर देता हूँ। मैंने यहाँ पे अपना सेल्फी सेल्फी को मैंने यहाँ पे डाल दिया। सिंपली आप लोग यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे या नहीं तो आप लोग चाहे तो फिर से फोटो ले सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप करता हूँ। अब आप लोग को यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर को डालना होगा, यानी आप लोग को यहाँ पे अपना बैंक अकाउंट को डालना होगा। तो आप लोग को यहाँ पे अपना अकाउंट होल्डर नेम, आप लोग को यहाँ पे I F S C code, फिर आप लोग को यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर, फिर आप लोग को यहाँ पे री एंटर बैंक अकाउंट नंबर और आप लोग को यहाँ पे सेविंग या करंट अकाउंट है आप लोग को वो चूज करना होगा। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना बैंक डिटेल को फिल कर लेता हूँ। जैसा कि मैंने यहाँ पे अपना बैंक डिटेल को फिल कर लिया। अब आप लोग को यहाँ पे सिंपली कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे और यहाँ पे आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार के इंटरफेस आएगा। सिंपली आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं साइन अप आप फॉर फ्री। सिंपली आप लोग इस पर टैप करेंगे और आप लोग यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे, क्योंकि मुझे यहाँ पे अकाउंट ओपनिंग का चार्ज नहीं लग रहा है। तो आप लोग यहाँ पे सिंपली कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे और यहाँ पे आप लोग का लिखा हुआ आ चुका है congratulation your limit plan offer are on their way. Simply आप लोग यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे। फिर आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। सिंपली आप लोग यहाँ पे एस एक्टिवेट दस सेगमेंट और यहाँ पे नो एल I letter, तो आप लोग यहाँ पे चाहे तो एस या नो कर सकते हैं। आप लोग इसे चाहे तो बाद में भी चेंज कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो मैं यहाँ पे नो वाले ऑप्शन पे रहने देता हूँ। सिंपली आप लोग यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे और यहाँ पे आप लोग का कुछ इस प्रकार से आ चुका है ऑप्शन। और अब आप लोग को यहाँ पे simply I do it later के ऑप्शन पे टैप करना है। सिंपल आप लोग को यहाँ पे ई साइन करना होगा। आप लोग को यहाँ पे आधार ओ टी पी से आप लोग को यहाँ पे ई साइन करना होगा। सिंपल आप लोग यहाँ पे आधार ओ टी पी के ऑप्शन पे टैप करेंगे। आप लोग को यहाँ पे सिंपल ई साइन now के ऑप्शन पे टैप करना, प्रोसीड टू ई साइन करना है। आप लोग को नीचे ऑप्शन दिख रहा होगा आपको sign sign up now. Simple आप लोग इस पर टैप करेंगे और आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का आपको यहाँ पे एन एस डी एल का आप लोग को यहाँ पे वेबसाइट देखने को मिलेगा। सिंपल आप लोग यहाँ पे अपना आधार नंबर को डालेंगे और आप लोग यहाँ पे अपना टिक करेंगे, उसके आप लोग यहाँ पे सेंड ओ टी पी पे टैप करेंगे। जैसा कि मैंने अपने अपना आधार नंबर डाल दिया और मैंने यहाँ पे अपना चेक बॉक्स में टिक किया। सिंपली आप लोग यहाँ पे सेंड ओ टी पी पे टैप करेंगे। आप लोग के नंबर पे ओ टी पी भेजा गया। अब आप लोग के यहाँ पे सिंपली अपना ओ टी पी को डाल देना है। जैसा कि मैंने यहाँ पे अपना ओ टी पी को डाल दिया, सिंपल आप लोग यहाँ पे वेरीफाई ओ टी पी पे टैप करेंगे और आप लोग यहाँ पे कुछ इस प्रकार से वेरीफाई लेगा।
और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ई साइन यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है और मेरा यहाँ पे देखिए ई साइन यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। और यहाँ पे मेरा ई साइन होने के बाद अब आप लोग को यहाँ पे एप्लीकेशन सबमिट होगा और उसके बाद आप लोग को यहाँ पे डीमेट अकाउंट आप लोग को यहाँ पे बनकर तैयार हो जाएगा। इसके लिए आप लोग को यहाँ पे देखिए तीन दिन का टाइम लगेगा। आप लोग को यहाँ पे तीन दिन के अंदर ही आप लोग को यहाँ पे डीमेट अकाउंट आप लोग को यहाँ पे बनकर तैयार हो जाएगा। जब आप लोग को यहाँ पे टोटल प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आप लोग को यहाँ पे डीमेट अकाउंट बनकर तैयार हो जाएगा। तो चलिए अब मैं यहाँ पे तीन दिन का वेट में कर लेता हूँ। को यहाँ पर आज से दस घंटे के बाद आप लोग को यहाँ पे ईमेल में आएगा congratulation your Upstox account is now active. और यहाँ पे मेरा अपस्टॉक का अकाउंट बनकर तैयार हो चुका है। और यहाँ पे आप लोग को यूजर नेम और आप लोग को यहाँ पर लॉगिन पासवर्ड आप लोग को दे दिए जाएगा। तो सिंपल आप लोग को यहाँ पे अपना यूजर नेम और पासवर्ड को आप लोग को यहाँ पे कॉपी कर लेना है। उसके बाद सिंपल आप लोग को आना है अपस्टॉक में और आप लोग को यहाँ पे अपना अकाउंट को लॉगिन कर लेना है। सिंपल आप लोग यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन पे जाएंगे, आप लोग यहाँ पे यूजर नेम डालेंगे और आप लोग यहाँ पे अपना पासवर्ड डालेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना यूजर नेम और पासवर्ड को डाल देता हूँ। जैसा कि मैंने यहाँ पे अपना यूजर नेम और पासवर्ड को डाल दिया, सिंपल आप लोग यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे और आप लोग को यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ का आप लोग को यहाँ पे ईयर को चूज करना है। तो मैं यहाँ पे सिंपली अपना ईयर को चूज करता हूँ और यहाँ पे अब आप लोग का चेंज पासवर्ड आएगा। तो आप लोग को यहाँ पे सबसे पहले अपना पासवर्ड को चेंज करना है। आप लोग को यहाँ पे अपना ओल्ड वाला पासवर्ड डालना है, आप लोग को यहाँ न्यू पासवर्ड डालना है, फिर आप लोग यहाँ पे फिर से न्यू पासवर्ड डालेंगे और आप लोग यहाँ पे सबमिट करेंगे। जैसा कि मैंने यहाँ पे अपना पासवर्ड को डाल दिया है, सिंपल आप लोग यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे टैप और आप लोग को यहाँ पे नीचे में सारे ऑप्शन मिलेंगे। अब मैं आप लोग को इस वीडियो में मैं आप लोग को और एक दो वीडियो में आप लोग के लिए लेकर आऊँगा, जिसमें कि मैं आप लोग को अपस्टॉक में आप लोग को यहाँ पे कैसे अपस्टॉक को आप लोग को बाय करना है, सेल करना है, इसमें आप लोग को कैसे अपना फंड इरेज करना है, आप लोग को इसमें अपना डिपॉजिट कैसे करना है, इसमें आप लोग को शेयर को कैसे बाय सेल करना है, इन सभी के बारे में पूरी जानकारी बताऊंगा। और इसमें आप लोग को अपस्टॉक में आप लोग रेफर करके भी अच्छा खासा अमाउंट की अर्निंग कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोग को मिलेगा रेफर एंड अर्न। आप लोग यहाँ पे पर रेफर आप लोग यहाँ पे पाँच सौ रुपये, आठ सौ रुपये, हज़ार रुपये तक की आप लोग यहाँ पे इनकम कर सकते हैं। तो आप लोग यहाँ पे अपस्टॉक में आप अपना अकाउंट बनाएंगे तो इसमें आप लोग हज़ार रुपये, बारह सौ रुपये तक का आप लोग इसमें एक फ्रेंड को रेफर करने पर मिलता है। तो आप लोग इसमें रेफर करके भी अच्छा खासा अमाउंट की अर्निंग कर सकते हैं। इसके लिए आप लोग यहाँ पे अपस्टॉक में अपना अकाउंट जरूर बनाएं। तो आप लोग को यहाँ पे समझ में आ चुका होगा कि आप लोग अपस्टॉक में आप अपना खुद का अकाउंट कैसे बनाएंगे। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।